तो आज हम बनाने जा रहे कुछ इंट्रेस्टिंग सा रेसिपी देट इस चना दाल एंड कठल के पकॉड़े थोड़ा यूनिक रेसिपी है बट ये बहुत क्रिस्पी पकॉड़े बनते हैं हेलो अबरीवन वेलकम तो मदर्स किचन कॉर्णर तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की रेसिपी तो सबसे पहले हम कठल को छील कर ऐसे चोटे चोटे पीसेस में काट लेंगे इसको रफली चॉप कर लेंगे और इसको अच्छे से दो लेंगे और इसको हम उसके बाद कुकर में डालेंगे इसको दो से तीन सीटी लगाएंगे बॉयल करने के लिए धियान रहे आपका कठल चोटा है तो वो सकत रहता है इसलिए उसमें हमें ज़ादा सीटी की जरुवत है इसलिए हम उसमें 5-6 सीटी लगा देंगे लेकिन मेरा यह जो कठल है यह मीडियम साइस का है हमने इसमें 1-4 पार्ट लिया है तो इसको हम 2-3 सीटी लगाएंगे तो इसमें हमने ओयल डाला है थोड़ा सा क्थल में चिपची पाहट रहता है तो उससे जो कुकर है वो खराब नहीं होगा उसमें चिपचेगा नहीं तो यहां पे हम थोड़ा सा नमक और हल्दी एड़ करेंगे, ताकि नमक से जल्दी पक जाएगा, कठल और हल्दी से अच्छा कलार आ जाएगा, तो अब हम इसमें धक्कल लगा कर प्रिशर कुगर को गैस पे चड़ा देंगे, और इसमें दो से तीन सिटी लगा देंगे, तो यह आल्रडी पानी में भीगा के रखा हुआ था तो इसमें पानी या मॉश्चर है तो इसमें पानी की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है तो यह अच्छे से ऐसे ही पिस जाएगा तो अब हम इसको पीस लेंगे तो देखिए यह पिस चुका है हमारा देखिए बिल्कुल कघ्णा दाल का तो चलिए हमारा कठल हो चुका है दो से तीन सिटी लग चुका है ताब हम इसको कोलके चेक कर लिते हैं तो यह देखिए हमारा कठल बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है बिल्कुल अच्छी तरीके से दो से तीन सिटी लगने के बाद तो आप हम इसको एक बोल में निकाल लेंगे अच्छे से ठंदा होने के बाद हम इसको मेश करेंगे ते फंदा हो चुका है और हम इसको आप मैश करätे अपने हाथों के aí पोटेटो मेस्यर के ही सही सब्सक्राइब करना है जैसे कि आत देख रहे हैं तो यह देखिये बिलकुल मैश्य हो चुकआ है आप देख सकते हैं कितने अच्छे से मैश हो रखा है यह तो अब हम इसमें अपने चने दाल का जो पेस्ट हमने बना के रखा था उसको हम इसमें मिक्स करेंगे ध्यान रहे कि चना दाल और जो कठल है दोनों का सीम कॉंटिटी होना चाहिए तभी जाके हमारा पकोड़ा जो ह करीब यहां पेहमने अड्ड़ के साहरी में चारज के कटे हुआ हुआ है कारी मिक्त्राइब यहां पेहां अजवाइन और तक हातों के दिद्ध हैं जोन पर रूबर करेंगे इसको मसल कर दो यह ऐगा अजवाएशन की वह यहां बहुत अच्छा होता है और यहां पेकलान या मंग्रेला हमने एड़ किया करीब हाफ टी स्पून यह सब ठंड के लिए बहुत अच्छा होता है जवाइन भी और कलॉंजी भी तो अब हम इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ध्यान रहें कि इसमें हमको पानी बिल्कुल भी नहीं एड़ करना है तो देखिए बि तो इसको तलना है और वैसी डालना है तेल में धीरे-धीरे वन बाई-वन डालेंगे और इसको करीब दोसे तीन मिनट बाद-बाद हम इसको चेक करेंगे और ऐसे पलट लेंगे बीच-बीच में ताकि यह जले नहीं और जो हमारा फ्लेम में बिल्कुल मीडियम रहेगा हा तो आप देख रहे हैं हमारा धीरे-धी दिरे कलर आ रहा है तो ऐसे हम पलटते पलटते इसका अच्छे से प्रया करेंगे तो आप देख सकते हैं अब यह पकोड़ा तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लगी हो तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और अगर बेल इकन और इंटरस्टिंग रेसिपी लुटे हम तब तक अपनी अगली रेसिपी के साथ तेक केर गुट बाइ और थाइंग एंग ये वर वाचिंग